केंद्रीय गृह मंत्री amitsaah आज सोलह सितंबर को mithlaanchal की पांच लोकसभा सीटों को साधने के लिए बिहार आ रहे हैं। amitsaah झंझारपुर के ललित कर्पूरी स्टेडियम में एक रैली को संबोधित करेंगे। बिहार में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद amitsaah की एक साल में यह छठवां दौरा है। bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा चौबीस जून को झंझारपुर में रैली करने वाले थे, लेकिन उनका कार्यक्रम रद्द हो गया था। अब झंझारपुर की रैली को खुद केंद्रीय गृह मंत्री amitsaah संबोधित करेंगे। bjp के लिए झंझारपुर लोकसभा सीट रणनीतिक दृष्टिकोण से काफी अहम है। गृह मंत्री की इस रैली से पार्टी mithlaanchal की पांच लोकसभा सीटें झंझारपुर, मधुबनी, दरभंगा, सुपौल और मधेपुरा को साधेगी। इसके साथ ही इसका असर यहां के तीस विधानसभा सीटों पर भी पड़ेगा। bjp की तरफ से देश भर में दस सीटों को चुना गया है, जहां पार्टी अपना उम्मीदवार नहीं उतारती थी। दो हज़ार चौबीस में पार्टी वहां अपना उम्मीदवार उतारने की तैयारी कर रही है। इनमें एक सीट झंझारपुर भी है। केंद्रीय गृह मंत्री अपने झंझारपुर रैली से लोकसभा की पांच सीटें और विधानसभा की तीस सीटों को साधेंगे। पिछले लोकसभा और विधानसभा चुनाव में जब नीतीश कुमार bjp के साथ थे, तब एन डी ए ने यहां से विपक्ष का सफाया कर दिया था। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में सभी पांच सीटों पर जीत दर्ज की थी। दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में भी यहां की तीस विधानसभा सीटों में से पच्चीस पर एन डी ए के प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की थी। इनमें ग्यारह सीटों पर bjp और चौदह सीटों पर जेडीयू को जीत मिली थी। नीतीश कुमार जब bjp के साथ थे तो mithlaanchal के इलाकों में एन डी ए का एक छत्र राज था, लेकिन नीतीश कुमार के अलग होने के बाद यहां का पूरा समीकरण बिगड़ गया है। यहां bjp अब पूरी तरह कमजोर पड़ती नजर आ रही है। विपक्षी गठबंधन इंडिया यहां भारी पड़ता दिखाई दे रहा है। फिलहाल लोकसभा की पांच सीटों में तीन पर जेडीयू का कब्जा है। विधानसभा की तीस सीटों में उन्नीस महागठबंधन के पास है। इनमें चौदह जेडीयू के पास और पांच आर जे डी के पास है। अब bjp यहां ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतने की कोशिश में जुट गई है। झंझारपुर लोकसभा सीट से bjp बस एक बार चुनाव जीती है। दो हज़ार चौदह में bjp के वीरेंद्र कुमार चौधरी यहां से जीतने में कामयाब हुए थे। हालांकि एन डी ए गठबंधन में यह सीट हमेशा से जेडीयू के हिस्से रही है। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में जेडीयू के रामप्रीत मंडल दो लाख तेईस हजार वोट से जीतने में कामयाब हुए थे।
इस बार bjp झंझारपुर विधानसभा क्षेत्र से चार बार के विधायक और राज्य के पूर्व सी एम जगन्नाथ मिश्रा के बेटे नीतीश मिश्रा को झंझारपुर लोकसभा से अपना उम्मीदवार बना सकती है। bjp ने देश भर में bjp ने उन एक सौ साठ लोकसभा क्षेत्रों को चिन्हित किया है जहां से पार्टी को अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं किया गया है। इस बार पार्टी इन कमजोर सीटों पर मजबूती से लड़ना चाहती है। इसमें बिहार की दस सीटों को चिन्हित किया गया है। झंझारपुर से मिथिला को साधने की कोशिश की जा रही है। Bureau report, city post live.